भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता Rakesh tikait ने बागपत में एक बैठक में पत्रकारों से बातचीत के दौरान कहा कि भाजपा के चाचा जान ओवैसी अब उत्तर प्रदेश में आ गए हैं। वे यदि भाजपा वालों को गाली भी देंगे तो भाजपा उन पर मुकदमा दर्ज नहीं कराएगी। आइए क्या है पूरी खबर डालते हैं एक नजर। भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता Rakesh tikait ने एआईएमआईएम प्रमुख Asaduddin owesi को bharatiya janta parti का चचाजान बताया है। बागपत में उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में अब भाजपा के चचाजान ओवैसी आ गए हैं, अब उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि वे धर्म के नाम पर बांटने का प्रयास करेंगे जो भाजपा चाहती है। लेकिन किसान भी मांगों को पूरा नहीं करने पर भाजपा को सत्ता से बाहर करने का फैसला ले चुके हैं। Rakesh tikait ने कहा कि मुजफ्फरनगर में 26 सितंबर को होने वाली महापंचायत को सरकार करा रही है, जिसमें सरकारी रोडवेज बसों का भी इस्तेमाल किया जाएगा। टिकैत मंगलवार को अग्रवाल मंडी टटीरी व हिसावदा गांव में पहुंचे थे, जहां उन्होंने अग्रवाल मंडी टटीरी में भारतीय किसान यूनियन के युवा जिलाध्यक्ष चौधरी हिम्मत सिंह के आवास पर पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि मुजफ्फरनगर में 5 सितंबर को किसानों की महापंचायत हुई थी और 26 सितंबर को सरकारी महापंचायत होगी। इस महापंचायत में केवल सरकारी लोग ही पहुंचेंगे। Rakesh tikait ने कहा कि एमएसपी के नाम पर बड़ा घोटाला किया जा रहा है और रामपुर में 11,000 फर्जी किसान बनाकर खरीद की गई। 27 सितंबर को भारत बंद के आह्वान को लेकर कहा कि आंदोलन को पूरी तरह सफल बनाया जाएगा। लोगों से भी अपील की जाएगी कि वे इस आंदोलन को सफल बनाएं।
अगर आपको ये खबर अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर शेयर जरूर करें और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर से दबाएं।